हेलो बच्चों, गणित की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, तुम पूर्णांकों के बारे में तो जानते ही हो और पूर्णांकों को नंबर लाइन पर प्रदर्शित भी कर लेते हो। जैसे ये देखो, तुम्हारी एक नंबर लाइन है और तुमसे अगर मैं कहूँ कि माइनस थ्री को प्रदर्शित करो तो क्या करोगे कि देखो ये नंबर लाइन है और तुम इस पे माइनस थ्री को यहाँ पर पॉइंट कर सकते हो। ठीक है, ये हो गया हमारा माइनस थ्री। और अगर तुमसे मैं कहूँ प्लस थ्री को प्रदर्शित करो तो तुम भी इजीली प्रदर्शित कर दोगे कि प्लस थ्री हमारा यहाँ पर आ जाएगा। तो ये सब तो तुम सीख चुके हो, लेकिन मगर मैं अगर कहूँ कि नंबर लाइन पर विपरीत पूर्णांकों को दिखाओ, तब तुम कैसे दिखाओगे? और विपरीत पूर्णांक होते क्या हैं, ये क्या होता है और नंबर लाइन पर हम प्रदर्शित कैसे करें? तो चलो बच्चों, इसको हम सीखते हैं कि विपरीत पूर्णांकों को हम नंबर लाइन पर कैसे प्रदर्शित कर सकते हैं और क्या होते हैं ये विपरीत पूर्णांक। ये देखो, ये नंबर लाइन है, ये इंटीजर्स की नंबर लाइन है। अब अगर मैं तुमसे कहूं कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर को हमें नंबर लाइन पर दिखाना है तो तुम क्या करोगे, जीरो के राइट साइड चलोगे। और अगर मैं कहूं कि कोई निगेटिव इंटीजर को नंबर लाइन पर प्रदर्शित करना है तो तुम जीरो के लेफ्ट साइड चलोगे। ठीक है, तो चलो कुछ पॉजिटिव और निगेटिव इंटीजर्स लेते हैं और उसे नंबर लाइन पर पहले प्रदर्शित करते हैं। जैसे कि थ्री। अब थ्री को अगर हमें नंबर लाइन पर दिखाना है तो जीरो के हम राइट साइड चलेंगे थ्री स्टेप्स। कैसे? वन, टू एंड थ्री। अब हम आ गए थ्री पर। इसी तरीके से अगर हमें माइनस थ्री को प्रदर्शित करना है तो हम क्या करेंगे, पहले अपनी जीरो पोजीशन पे जाएंगे, उसके बाद minus one, minus two, minus three, three steps ही लेंगे, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि जीरो के लेफ्ट साइड। इसी तरीके से फिर से जीरो पोजीशन पे आते हैं और अब देखते हैं कि अगर हमें माइनस फोर को नंबर लाइन पर प्रदर्शित करना है तो क्या करें, जीरो के लेफ्ट साइड चलेंगे, कितना, four steps, one, two, three and four. ये आ गए हम माइनस फोर पर।
और अगर फोर को प्रदर्शित करना है नंबर लाइन पर तो हम ज़ीरो पे वापस आए और अब राइट साइड जाएंगे four steps, one two three and four. बच्चों देख रहे हो मैंने दो उदाहरण लिए, एक थ्री और माइनस थ्री वाला और एक फोर और माइनस फोर वाला। दोनों में ही तुमने ये देखा कि मैंने इक्वल डिस्टेंस कवर की है, बराबर दूरी तय करी है, बराबर कदम चले हैं दोनों ओर, चाहे किसी भी डायरेक्शन में गए हों हम, चाहे राइट गए हों चाहे हम लेफ्ट गए हों, लेकिन हमारे द्वारा जो तय की गई दूरी थी, जो डिस्टेंस हमने कवर की थी, जितने स्टेप्स हम चले थे, वो इक्वल थे। तो यही कहलाते हैं हमारे विपरीत पूर्णांकों के जोड़े। जैसे यहाँ देखो नंबर लाइन पर थ्री और माइनस थ्री, ज़ीरो से थ्री पर हम जब जितना गए, ज़ीरो से माइनस थ्री पर भी उतने ही कदम चले हैं। तो ये थ्री और माइनस थ्री क्या है? विपरीत पूर्णांकों के जोड़े। इसी तरीके से फोर और माइनस फोर क्या है? ये भी विपरीत पूर्णांक हैं, यानी माइनस थ्री का विपरीत पूर्णांक थ्री है और थ्री का विपरीत पूर्णांक माइनस थ्री, फोर का विपरीत पूर्णांक माइनस फोर और माइनस फोर का विपरीत पूर्णांक फोर। इसी तरीके से अगर नाइन का विपरीत पूर्णांक देखें तो देख रहे हो माइनस नाइन है। तो इस तरीके से हर एक पॉजिटिव इंटीजर के लिए विपरीत या उसको संगत पूर्णांक कह लो या करस्पॉन्डिंग, इंग्लिश में करस्पॉन्डिंग इंटीजर मौजूद है। अगर कोई पॉजिटिव इंटीजर है तो उसके करस्पॉन्डिंग या उसके संगत या उसके विपरीत एक निगेटिव इंटीजर यानी धन पूर्णांक के विपरीत एक ऋण पूर्णांक मौजूद है और एक ऋण पूर्णांक के अपोजिट एक धन पूर्णांक है, धन पूर्णांक के अपोजिट ऋण पूर्णांक है और ऋण पूर्णांक के अपोजिट एक धन पूर्णांक भी मौजूद है। ये तुमने अभी नंबर लाइन पर देखा। तो इसको और देखते हैं। देख रहे हो कि इसमें जीरो बीच में है जो कि ना धन है ना ऋण, और जो ये प्लस वन है इसके अपोजिट कौन सा है? माइनस वन। ये माइनस टू है, इसके अपोजिट ये प्लस माइनस टू के अपोजिट क्या है? ये plus two, minus three, plus three. तो ये दोनों क्या हैं? ये हैं विपरीत पूर्णांकों के जोड़े, ठीक है। और इसी तरीके से माइनस फोर और ये प्लस फोर क्या है? विपरीत पूर्णांकों के जोड़े। तो बच्चों तुम समझ गए हुए कि विपरीत पूर्णांक क्या होते हैं और नंबर लाइन पर हम उन्हें कैसे दिखा सकते हैं।
अब इन विपरीत पूर्णांकों के जोड़े हम लेते हैं और इन्हें जोड़ कर देखते हैं, यानी इनका एडिशन करते हैं और फिर देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है। तो चलो इनको जोड़कर भी देख लेते हैं। जोड़ने से पहले बच्चों मैं एक चीज़ तुम्हें दिखाना चाहूँगी कि ये देख रहे हो कि ये है मैथ्स किट, ये तुम्हें दिखाई दे रही होगी। बच्चों मैथ्स करने के लिए हम इस तरह की किट बना सकते हैं और इस किट का यूज़ करके देखो इस किट में है क्या, पहले 0 1 2 3 4 5 जो तुम्हारे नंबर्स होते हैं उनके ब्लॉक्स हैं। उसके अलावा इक्वल का साइन है, पॉजिटिव निगेटिव और बहुत सारी चीज़ें रखी हैं। धीरे धीरे जैसे ही मैं उन्हें यूज़ करूँगी तुम जान जाओगे कि इनका यूज़ मैं कैसे कर रही हूँ। ठीक है, तो चलो इस मैथ किट का यूज़ करते हैं और देखते हैं कि हमारा एडिशन, सब्ट्रैक्शन या कोई और चीज़ जो कि हम करने वाले हैं गणित में, अपनी गणित की कक्षा में जो कुछ भी करेंगे, क्या हम खेल-खेल में इन ब्लॉक्स का यूज़ करके सीख सकते हैं? तो चलो, है ना मज़ेदार सुनने में, करके देखते हैं। सबसे पहले हमारे जो विपरीत पूर्णांक हैं उनको हम जोड़ के देखते हैं कि रिजल्ट क्या आता है। तो चलो कोई सा भी हम पूर्णांक ले लेते हैं, वो चाहे पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव। तो मैं एक अपनी ये मैथ किट को यूज़ करते हुए एक नंबर लेती हूँ। ये देख रहे हो एक ऋण पूर्णांक है माइनस टू। अब इसके विपरीत कौन सा पूर्णांक होगा? तुम तो जानते ही हो, अभी तुमने नंबर लाइन पर देखा, सामने भी तुम्हें दिख रहा होगा। इसके अपोजिट कौन सा है? प्लस टू। ठीक है, तो हमने लिख दिया प्लस टू। अब इनको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। हमने ऐड किया। बच्चों दो साइन एक पास हैं, तुम्हें इसे ब्रैकेट में लिखना होगा, तो हमने ब्रैकेट बनाए हैं और हम इसे ब्रैकेट में लिख देते हैं। ठीक है, ये देखो कितना आसान है। अब इनको हम जोड़ेंगे, तो जोड़ने के लिए एक और मेथड यूज करेंगे। कैसे जोड़ सकते हैं? ब्लॉक मेथड से। ये देखो बच्चों, ये हैं ब्लॉक्स, ये तुम्हें दिखाई दे रहे होंगे कि एक तरफ इसमें ग्रीन ब्लॉक है और दूसरी तरफ अगर इसको साइड चेंज करते हैं तो रेड। अब इनका मतलब क्या है? तो जो ये ग्रीन साइड है ये प्लस वन को इंडिकेट करती है, ठीक है, और अगर हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं यानी अपोजिट साइड माइनस वन को इंडिकेट करती है, यानी एक ब्लॉक अगर हम रखेंगे तो ग्रीन वाला, तो ये बताएगा कि ये प्लस वन है और ये माइनस वन। ठीक है, तो इस हिसाब से इसको ऐड करके देखते हैं। तो देखो माइनस टू के लिए तुम क्या करोगे, दो रेड वाले, क्योंकि एक रेड जो है वो माइनस वन को इंडिकेट करता है, तो हम माइनस टू के लिए कितने ब्लॉक्स लेंगे, टू ब्लॉक्स, और प्लस टू के लिए दो ग्रीन ब्लॉक। अब इनको ऐड कर दो, ऐड करना है ना, एडिशन का साइन है, तो हमें ऐड करना है। ऐड करने का मतलब सम्मिलित करो, कर दिया सम्मिलित। अब तुम देख रहे हो कि एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, यानी एक प्लस वन एक माइनस वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये इक्वल अपोजिट है, इक्वल टू जीरो। जैसे बच्चों मान लो तुम्हारे पास एक पेंसिल है, अब वो तुम्हारे दोस्त ने तुमसे ले ली, तुम्हारे पास क्या बचा, वो तुम्हारे पास से हट गई, कितना बचा, कुछ नहीं बचा, यानी जीरो। ठीक है, तो इस हिसाब से ये plus one minus one equal opposite zero, ये plus one minus one equal opposite zero, क्या बचा, जीरो बचा। आंसर लिख देते हैं, हमारा क्या हुआ, जीरो। देख रहे हो हम मैथ्स किट को यूज कर रहे हैं, इससे एक फ़ायदा तुमने देखा, अगर तुम्हारा कुछ गलती होती है, मिस्टेक्स होती हैं, काटते हो, क्या होगा इससे, आसानी से चेंज कर लोगे। क्वेश्चन भी बदल सकते हो, बार बार दूसरे क्वेश्चन बदल बदल के कर सकते हो। बहुत सारे अपने जो भाई बहन हैं, छोटे बच्चे हैं, उनको भी शामिल कर सकते हो। इतना कलरफुल होगा तो वो भी अट्रैक्ट होंगे, तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे भाई बहन भी आसानी से सीख जाएंगे। ठीक है, तो ये मैथ किट तुम आसानी से बना सकते हो और बना लेना। चलो अब कुछ और लेते हैं, हम लेते हैं कोई पॉजिटिव इंटीजर यानी धन पूर्णांक प्लस सिक्स, इसको भी हम ऐड करेंगे। इसका विपरीत पूर्णांक क्या होगा, इसका विपरीत पूर्णांक माइनस सिक्स, क्योंकि प्लस सिक्स और माइनस सिक्स जीरो से इक्वल डिस्टेंस पर हैं, तो हम लिखेंगे माइनस सिक्स। ये लिख गया हमारा माइनस सिक्स, और इसको भी हम किस में रखेंगे, ब्रैकेट। ब्रैकेट लगाना मत भूलना, ठीक है, ये हमने ब्रैकेट लगा दिया। अब इसको भी हम ऐड करते हैं, इक्वल का साइन लगाते हैं। एडिशन हम वैसे ही करेंगे। अब तो तुम जान ही गए होगे कि प्लस सिक्स के लिए तुम ग्रीन वाले कितने ब्लॉक्स यूज करोगे, कितने करोगे, सिक्स ब्लॉक्स, क्योंकि कितना लिखा है प्लस का सिक्स, तो ग्रीन वाले हमने one two three four five and six use किए। अब माइनस सिक्स के लिए क्या करोगे, red side one two three. Red क्यों किया, इसलिए किया क्योंकि रेड जो कलर है वो माइनस को इंडिकेट करता है। ठीक है, ये हो गए तुम्हारे फाइव और ये हो गया सिक्स। अब इन सबको ऐड करो। तो ऐड करना मैंने तुम्हें बताया ही है, जब इन्हें ऐड करेंगे तो पेयर बनेंगे ना, plus one minus one equal to zero, तो ये हमारा ज़ीरो हो जाएगा। इस तरह से ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, देख रहे हो सब ज़ीरो हो गया। तो इसका आंसर भी क्या आया, इसका आंसर भी हमारा आ गया क्या, ज़ीरो। तो हम क्या करेंगे, किट में से ज़ीरो निकालेंगे और यहाँ ज़ीरो लिख देंगे। अब अगर ज़ीरो की बात करें कि ज़ीरो का विपरीत पूर्णांक क्या होगा, तो ज़ीरो का विपरीत पूर्णांक भी ज़ीरो ही होगा, क्योंकि ज़ीरो में जब हम ज़ीरो ऐड करते हैं तो क्या आएगा, ज़ीरो में ज़ीरो ऐड किया, क्या आया, ज़ीरो। यहाँ बच्चों देख रहे हो तुम तीनों ही क्वेश्चंस जो तुमने किए उसमें जब हम विपरीत पूर्णांकों को जोड़ रहे हैं तो क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। और ज़ीरो क्या होता है, ज़ीरो होता है एडिटिव आइडेंटिटी यानी योगात्मक तत्समक। अब योगात्मक तत्समक तुम पूर्ण संख्याओं वाले अध्याय में पढ़ चुके हो, एक बार मैं तुम्हें फिर से याद दिला देती हूँ। योगात्मक तत्समक यानी ज़ीरो को क्यों कहते हैं, क्योंकि ज़ीरो में अगर हम कोई भी संख्या जोड़ें तो क्या आता है, योगफल वही संख्या आती है। तो ज़ीरो को क्या कहते हैं, योगात्मक तत्समक यानी एडिटिव आइडेंटिटी। ठीक है, तो देख रहे हो कि यहाँ एडिटिव आइडेंटिटी आ रही है। तो ये दोनों जो विपरीत पूर्णांक तुमने लिखे हैं वो एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, एडिटिव इनवर्स यानी योगात्मक तत्समक, जैसे कि तुम्हें यहां पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो माइनस टू जो है इसका योगात्मक तत्समक क्या होगा, प्लस टू। प्लस सिक्स का योगात्मक तत्समक क्या होगा, माइनस सिक्स, सॉरी योगात्मक प्रतिलोम, क्योंकि तत्समक हमारा क्या है, जीरो। अब जीरो का योगात्मक प्रतिलोम यानी एडिटिव इनवर्स क्या होगा, जीरो। तो अब समझ गए योगात्मक तत्समक क्या है और योगात्मक प्रतिलोम क्या है। योगात्मक तत्समक होता है जीरो, क्योंकि जीरो में कोई भी संख्या जोड़ें योगफल हमारा वही संख्या आती है, तो यह हो गया तत्समक। अब प्रतिलोम की बात करें, प्रतिलोम मतलब उल्टा। तो इसमें क्या करना है कि जब किसी भी इंटीजर का तुम्हें इनवर्स निकालना है तो तुम क्या करो, साइन को चेंज कर दो, संख्यात्मक मान वही रहेगा। जैसे कि माइनस टू था, अब माइनस टू का जो योगात्मक प्रतिलोम होगा वो क्या हो जाएगा, प्लस टू। तो उसमें क्या किया, संख्यात्मक मान तो टू ही रहा, लेकिन तुमने क्या किया, साइन को चेंज कर दिया, प्लस साइन की जगह माइनस साइन और माइनस साइन की जगह प्लस साइन, यदि योगात्मक प्रतिलोम निकालना है।
लेकिन ज़ीरो के लिए तो ज़ीरो का योगात्मक प्रतिलोम ज़ीरो ही रहेगा। तो चलो बच्चों, इसमें क्या करते हैं हम, इसमें हम क्या करते हैं, एक तरफ लिखते हैं योगात्मक प्रतिलोम और एक तरफ पूर्णांक। तो जिसी किसी भी पूर्णांक का निकालना, यानी बहुत बड़ी संख्या, ये मैंने जैसे छोटी छोटी संख्याएं ली, तुम्हें लेना है मान लो ये है 59 और वो पॉजिटिव है, अब तुम्हें इसे लेना है और इसका हमें क्या निकालना है, इसका हमें निकालना है योगात्मक प्रतिलोम। तो कैसे होगा, तुम क्या करोगे इसमें, इसमें तुम क्या करोगे, साइन को चेंज कर दोगे, लेकिन संख्यात्मक मान चेंज नहीं करना। तो संख्यात्मक मान में क्या लिखोगे, 59, लेकिन किसका, साइन को चेंज करना है। साइन को चेंज करो क्या हो जाएगा, माइनस फिफ्टी नाइन। तो ये हो गया प्लस फिफ्टी नाइन का योगात्मक प्रतिलोम माइनस फिफ्टी नाइन। और अगर माइनस फिफ्टी नाइन का पूछा जाता तो तुम बता देते प्लस फिफ्टी नाइन। तो बच्चों तुम सीख गए होगे कि योगात्मक प्रतिलोम हम कैसे निकालते हैं। अब वापस नंबर लाइन पर चलते हैं और कुछ और सीखते हैं नंबर लाइन से, ठीक है। इसको हटा देते हैं और हम वापस अपनी नंबर लाइन पर आ जाते हैं। ये रही हमारी नंबर लाइन, ठीक है। अब देखो ये हमारी संख्या रेखा है। मैंने अभी अभी तुम्हें बताया था कि अगर हमें थ्री पे जाना है तो हमें ज़ीरो के राइट साइड जाना है, माइनस थ्री पे जाना है तो ज़ीरो के लेफ्ट साइड जाना है, ठीक है। तो चलो हम एक बार फिर से करके देखते हैं कि अगर हम प्लस थ्री पे जा रहे हैं, वन टू थ्री, कहाँ चले, ज़ीरो के राइट साइड, कितना, थ्री यूनिट्स, वन टू थ्री। अब यूनिट क्या होती है, तुमने अगर नंबर लाइन पर सेंटीमीटर में खींचे हैं वन टू थ्री डिस्टेंस जो ली है तुमने, तो तुम क्या करोगे, तो वो यूनिट हो गई तुम्हारी सेंटीमीटर, और या तो मीटर या किलोमीटर, यूनिट कुछ भी हो सकती है। तो हमारा है वन टू थ्री, थ्री यूनिट्स हम चले। अगर माइनस थ्री पे जाना है तब, तब क्या करोगे, one two three, three units ही चल रहे हैं, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, यानी राइट का अपोजिट लेफ्ट, लेफ्ट जा रहे हैं ना, लेकिन हमने समान दूरी तय की है। दूरी को एक बार और समझ लो कि दूरी क्या होती है। तो यहाँ देखो, दूरी होती है तय किए गए मार्ग की लंबाई। यहाँ से तुमने कितना मार्ग तय किया, ये लंबाई जो है वो दूरी कहलाएगी। तीन तक तुम चले थे, तो दूरी कितनी हो गई? ज़ीरो से तीन तक जो तुमने मार्ग तय किया उसकी लंबाई, वो होती है दूरी। और तय किए गए मार्ग की लंबाई, यानी लंबाई कभी भी माइनस में नहीं हो सकती, वो पॉजिटिव ही होगी। अब जैसे मान लो तुम पूरब में जा रहे हो पचास किलोमीटर और तुम्हारा दोस्त पश्चिम में जा रहा है पचास किलोमीटर, तो तुम ये नहीं कहोगे कि विपरीत जा रहा है तो तुम पचास किलोमीटर चले, वो माइनस पचास किलोमीटर चला है, क्योंकि तय किया गया मार्ग की लंबाई दोनों में ही पचास किलोमीटर है। तो क्या होगा, जो दूरी होगी वो क्या होगी, प्लस फिफ्टी किलोमीटर्स, यानी वो धनात्मक ही होगी, वो ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो यहाँ पर भी देख रहे हो कि ज़ीरो से हम चाहे थ्री पे जा रहे हैं, चाहे ज़ीरो से माइनस थ्री पे जा रहे हैं, तय किए गए मार्ग की लंबाई समान है और वो भी पॉजिटिव, क्योंकि वो दूरी है और दूरी ऋणात्मक होती ही नहीं है। इसी तरीके से अगर हमें माइनस फोर पे जाना है तो one two three four, four units चलेंगे हम, तो जो दूरी होगी वो कितनी होगी, फोर, क्योंकि वो तो धनात्मक होगी, चाहे हम आ, किसी भी पॉजिटिव इंटीजर की तरफ चलें चाहे नेगेटिव इंटीजर की तरफ चलें, दोनों में ही जो डिस्टेंस हमने कवर की है वो पॉजिटिव होगी। तो यही किसी भी नंबर की, चाहे वो पॉजिटिव इंटीजर हो चाहे वो निगेटिव इंटीजर हो, ज़ीरो से तय की गई दूरी उस नंबर तक क्या कहलाती है, उस संख्या का, उस पूर्णांक का निरपेक्ष मान यानी एब्सोल्यूट वैल्यू। ठीक है, तो पूर्णांक का निरपेक्ष मान निकालना तुम्हें समझ में आ गया। ज़ीरो से वो उसकी दूरी कितनी है ये देख लो, तो वही हो जाएगा उस पूर्णांक का निरपेक्ष मान। और जो निरपेक्ष मान है तुमने देखा है कि वो ज़ीरो से उस नंबर तक तय की गई दूरी होती है और वो पॉजिटिव होती है। तो क्या होगा, निरपेक्ष मान हमेशा धनात्मक होगा, चाहे वो पॉजिटिव इंटीजर की बात करें चाहे हम निगेटिव इंटीजर की बात करें, तो निरपेक्ष मान क्या आएगा हमारा, हमेशा पॉजिटिव ही आएगा। तो जैसे अगर हम कहें माइनस टू का निरपेक्ष मान निकालो या एब्सोल्यूट वैल्यू, तो क्या होगा, टू। माइनस सिक्स का निरपेक्ष मान सिक्स। इसी तरीके का कोई पॉजिटिव इंटीजर ले रहे हैं तब देखो, जैसे सेवन का निरपेक्ष मान या एब्सोल्यूट वैल्यू जिसको कहते हैं, सेवन का निरपेक्ष मान क्या होगा, सेवन ही होगा। टेन का निरपेक्ष मान टेन होगा। चलो अब हमने पॉजिटिव और निगेटिव इंटीजर्स के एब्सोल्यूट वैल्यू तो देख ली, लेकिन ज़ीरो का क्या, ज़ीरो की एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगी? तो तुम बताओ कि सोचो इस चीज को कि ज़ीरो की एब्सोल्यूट वैल्यू क्या हो सकती है। एक हिंट, जो निरपेक्ष मान होता है वो ज़ीरो से उस संख्या तक तय की गई दूरी होती है। तो ज़ीरो से ज़ीरो पर पहुंचने के लिए हम कितनी डिस्टेंस तय कर रहे हैं, यानी कितनी दूरी तय कर रहे हैं? ज़ीरो, हम चल ही नहीं रहे हैं। देख रहे हो ना, ज़ीरो से ज़ीरो तक पहुंचने के लिए तुम कितनी दूरी तय कर रहे हो? ज़ीरो। तो ज़ीरो का जो निरपेक्ष मान है यानी एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगी? ज़ीरो ही होगी। ठीक है बच्चों, तो तुम्हें समझ में आ गया होगा कि एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होती है। अब चलो इसको हम सीखते हैं कि हम इसे कॉपी पे करना हो या ब्लॉक से करना हो, कैसे करेंगे। तो इस नंबर लाइन को हम हटा देते हैं, नंबर लाइन पर हम सीख चुके हैं और अब हम लेते हैं इसको लिख के देखेंगे कि हम इसे कैसे करेंगे। तो बच्चों ये देख रहे हो कि ये हमारी मैथ किट फिर से यूज़ होने वाली है और वो हम कैसे करेंगे। तो कोई चलो हम निगेटिव इंटीजर ले लेते हैं। तो हमने ये ले लिया माइनस फोर। अब इसका हमें निरपेक्ष मान निकालना है, कैसे निकालोगे? तो बच्चों तुम एडिशन करते हो यानी जोड़, तो जोड़ में क्या करते हो? जोड़ लिखते हो? नहीं, उसका साइन लगाते हो। मल्टीप्लिकेशन करते हो तो उसका भी साइन लगाते हो। इसी तरीके से अगर निरपेक्ष मान निकालना हो तो इसके लिए भी हम एक साइन का प्रयोग करते हैं और वो क्या है? ये वर्टिकल बार्स। ये देखो बच्चों, ये वर्टिकल बार्स हैं जिनको हिंदी में कहेंगे ऊर्ध्वाधर दंड। इनके बीच में ही कोई भी जो इंटीजर हो, चाहे वो पॉजिटिव चाहे निगेटिव चाहे जीरो, इसके बीच में रखा जाता है। ये दो वर्टिकल बार्स हैं, ध्यान दो, इसको क्या कहते हैं? ऊर्ध्वाधर दंड। और इसको पढ़ेंगे कैसे? जैसे मैंने ये लिख दिया, अब तुम इसको कैसे पढ़ोगे? तो इसे पढ़ोगे माइनस फोर का निरपेक्ष मान, ठीक है। और इंग्लिश में अगर इसे पढ़ना हो तब कैसे पढ़ोगे? Absolute value of minus four. समझ में आ गया? अब चलो हम अपना प्रश्न करते हैं। माइनस फोर की एब्सोल्यूट वैल्यू निकालनी है, हम कैसे निकालेंगे? क्या हो जाएगी? फोर। और वो क्यों? ये हम अभी नंबर लाइन पर सीख चुके हैं। वो इसलिए क्योंकि माइनस फोर की एब्सोल्यूट वैल्यू होती है जीरो से माइनस फोर तक तय की गई दूरी, और वो दूरी जो होती है यानी तय किए गए मार्ग की लंबाई, वो कभी भी माइनस में नहीं हो सकती। तो संख्यात्मक मान तो हमारा यही रहेगा, लेकिन साइन हम इग्नोर कर देंगे, ठीक है। तो हमारी जो रिजल्ट आएगा या निरपेक्ष मान आएगा वो क्या होगा? फोर होगा। और अगर इसी तरीके से इसको देखो, अगर हम प्लस का फोर ले लें और इसका निरपेक्ष मान निकालना हो तो हम कैसे निकालें? तो हम इसको भी तो इसी तरह से लिखेंगे plus four, absolute value of plus four, और वो कितनी आएगी? वो भी तो फोर आएगी, क्योंकि हम नंबर लाइन पर देखा था कि जीरो से सेम डिस्टेंस पे है प्लस फोर और माइनस फोर। तो इसमें भी देखो कि प्लस फोर इसका भी निरपेक्ष मान फोर होगा और माइनस फोर इसका भी निरपेक्ष मान फोर होगा। इसी तरीके से कोई और भी नंबर ले सकते हैं, जैसे नाइनटीन ले लो, कोई सा भी नंबर। अब देखो ये मैथ किट से तुम्हें कितना आसानी है, तुम अपने मन से कोई भी नंबर चूज़ किया, उठा के रख लिया, दूसरा चेंज कर दिया। इसकी जगह पे हम कुछ और भी कर सकते थे। अगर मेरे, मुझे ये नहीं चाहिए, मैं कुछ और चाह रही हूँ, मेरा मन और कर रहा है कुछ और लिखने का, लो मैंने ये लिख दिया, है ना, गेम बन गया। तो चलो फिर इसके एब्सोल्यूट वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो हम क्या करेंगे, 89 ही लिखेंगे। हो गया। अब क्या करेंगे, अब 89 हो गया हमारा, और अब अगर हमें माइनस का 89 लेना हो तब क्या होगा, चलो हमने लिख दिया और इसके आगे माइनस का साइन लगा दिया। इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू क्या होगी, इसको भी हम क्या करेंगे, वर्टिकल बार यानी ऊर्ध्वाधर दंड में रखेंगे। और अब हमने रख दिया इसको ये ब्लॉक्स लगा के, और ये भी क्या होगी, पॉजिटिव होगी। तो तुम देख रहे हो कि चाहे हमारा कोई निगेटिव इंटीजर है, चाहे कोई पॉजिटिव इंटीजर है, उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू यानी निरपेक्ष मान क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव ही आएगा। और ज़ीरो की बात करें तो ज़ीरो को भी हम इसी तरीके से वर्टिकल बार के अंदर रखेंगे। ये देखो रख दिया, और इसको पढ़ेंगे ज़ीरो का निरपेक्ष मान, और ये क्या आएगा, अब तो तुम जान ही चुके होगे कि ये तो ज़ीरो ही आएगा। तो अब अच्छे से तुम्हें ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि अगर हमें किसी भी पॉजिटिव इंटीजर हो चाहे कोई निगेटिव इंटीजर हो, उसका निरपेक्ष मान हमेशा पॉजिटिव आता है, कभी ऋणात्मक हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर हम ज़ीरो की बात करें तब तब निरपेक्ष मान ज़ीरो ही आएगा। तो अगर सब पूर्णांकों की बात करें तो हमारा जो निरपेक्ष मान है वो कितना आएगा, हमेशा धनात्मक आएगा और या तो फिर ज़ीरो आएगा। ज़ीरो के केस में ऋणात्मक कभी भी नहीं आएगा। तो बच्चों तुम सीख चुके होगे कि योगात्मक प्रतिलोम कैसे निकालते हैं और किसी भी पूर्णांक का निरपेक्ष मान कैसे निकाल सकते हैं। तो चलो बच्चों पार्ट को दोहरा लेते हैं। जैसे हमने सीखा कि किसी भी पूर्णांक का योगात्मक प्रतिलोम उसका संगत या विपरीत पूर्णांक होता है और दोनों का योगफल सदैव ज़ीरो होता है। जैसे कि अगर हम ले लें ए और माइनस ए, तो इनका योग क्या होगा? मैंने बताया था एडिटिव आइडेंटिटी यानी ज़ीरो। और ए और माइनस ए क्या है? परस्पर योगात्मक प्रतिलोम है। ए का योगात्मक प्रतिलोम माइनस ए है और माइनस ए का योगात्मक प्रतिलोम क्या है? प्लस ए। और ज़ीरो का योगात्मक प्रतिलोम ज़ीरो ही होता है। किसी पूर्णांक का अगर हम निरपेक्ष मान ज्ञात करना होता तो उसे वर्टिकल बार्स के अंदर रखते हैं, ठीक है। और किसी संख्या का निरपेक्ष मान क्या होता है? ज़ीरो से उस नंबर तक तय की गई दूरी, जो कि सदैव धनात्मक ही होती है। बच्चों, तुमने जो सीखा है उसको तुम परख भी लो कि क्या तुमने सब सही सीखा है और तुम संबंधित क्वेश्चन भी कर सकते हो। तो देखो, ये क्वेश्चंस तुम कर सकते हो घर पर। पूर्णांक माइनस थ्री का विपरीत पूर्णांक क्या है? दूसरा क्वेश्चन, किसी पूर्णांक और उसके योगात्मक प्रतिलोम को तुम तुम जब जोड़ोगे तो योगफल क्या आएगा? ज़ीरो का योगात्मक प्रतिलोम क्या होता है? क्या सभी पूर्णांकों का निरपेक्ष मान सदैव धनात्मक होता है? और पूर्णांक माइनस ग्यारह का निरपेक्ष मान हम कैसे निकाल सकते हैं? तो बच्चों, खेल खेल में तुम आसानी से सीख ही गए होगे कि हम योगात्मक प्रतिलोम कैसे निकालें किसी पूर्णांक का और निरपेक्ष मान कैसे निकालें। धन्यवाद।